हाय गाइस, ज़बरदस्त में आपका स्वागत है। दोस्तों, सोलह अक्टूबर को रिलीज होने जा रही है sardar udham movie, जिसमें हमें देखने को मिलेंगे none other than Vicky Kaushal. Masaan और उरी जैसी मूवीज में अपनी ज़बरदस्त और दमदार एक्टिंग के बलबूते पर विकी ऑडियंस के दिलों की धड़कन बन गए हैं। विकी एक ऐसे कलाकार हैं जो लीड रोल में ना होने के बाद भी आपका ध्यान अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ही लेते हैं, जैसा कि उन्होंने संजू मूवी में भी किया था। विकी की एक्टिंग एबिलिटीज जितनी शानदार हैं, उससे भी ज़्यादा दमदार है उनका नेचर और अपने कैरेक्टर को पर्दे पर कैरी करने का तरीका। और यही वजह है कि विकी आज बॉलीवुड के टॉप एक्टर्स की लिस्ट में अपनी जगह बना चुके हैं। आज हम आपको बताएंगे इस मल्टी टैलेंटेड एक्टर की लाइफ से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट्स जिन्हें आप शायद नहीं जानते होंगे। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए, बाकी और कोई हलचल के बिना let's get started. Number एक, वीणा प्लेयर। ये बात जानकर आपको हैरानी हो सकती है दोस्तों, विकी एक वीणा प्लेयर हैं और वो इसे काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले कर पाते हैं। विकी बताते हैं कि उन्हें बचपन से ही आर्ट्स पसंद हैं और वीणा सीखने का मन उन्हें बचपन से ही था। नंबर दो, इंजीनियरिंग में की है डिग्री हासिल। दोस्तों, vicky kaushal ने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में डिग्री हासिल की हुई है और उन्होंने अपना पैशन फॉलो करने के लिए अपनी जॉब भी ज्वाइन नहीं करी थी। विकी ने Rajiv Gandhi institute of technology से साल दो हज़ार नौ में इंजीनियरिंग करी थी और एक साइट पर विजिट के दौरान ही रियलाइज्ड कि वो रेगुलर एट आवर्स वाली जॉब नहीं कर सकते। नंबर तीन, फेवरेट टीवी शो। दोस्तों, हर किसी का कोई ना कोई फेवरेट शो या वेब सीरीज होती है। विकी भी हम में से एक हैं और उनका फेवरेट शो है Game of Thrones and Prison Break. वहीं उनकी ऑल टाइम फेवरेट मूवी है कहो ना प्यार है, Black Friday and Gangs of Wasseypur. Number चार, खाने के हैं बेहद शौकीन। दोस्तों, विकी पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हैं और उन्हें खाने का बेहद शौक है। बर्गर हो या फिर पिज्ज़ा, विकी खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते। विकी को आलू का पराठा विद वाइट मक्खन बेहद पसंद है। इसके अलावा विकी को डेजर्ट्स भी काफ़ी पसंद हैं। नंबर पाँच, ट्रैवल करने के हैं बेहद शौकीन। दोस्तों, आपको बता दें कि विकी को ट्रैवलिंग करना काफ़ी पसंद है और अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि उनकी ड्रीम डेस्टिनेशन बुरानो आइलैंड है जो कि इटली में है। नंबर छः, बॉलीवुड से पहले की एक्टिंग एकेडमी ज्वाइन। दोस्तों, ये बात शायद आप नहीं जानते होंगे कि विकी ने Kishore Namit Kapoor acting institute of Mumbai join किया था एक्टिंग स्किल्स को सीखने के लिए। इसके अलावा उन्होंने काफ़ी स्किट्स और थिएटर्स में रोल किया है और अपने एक्टिंग एबिलिटीज़ को एनहांस किया है। थिएटर में उन्होंने नसीरुद्दीन शाह और मानव कौल के अंडर रहकर काफ़ी कुछ सीखा।
नंबर सात, big fan of Hrithik Roshan. देखिए, मल्टी टैलेंटेड ऋतिक रोशन का हर कोई फैन है और उसमें एक नाम है vicky kaushal का। जी हाँ दोस्तों, विकी को बचपन से ही ऋतिक बेहद पसंद हैं और क्योंकि उनके फादर एक एक्शन डायरेक्टर हैं, इसलिए उन्होंने एक बार उनसे काफ़ी जिद करके ऋतिक रोशन से मिलने की रिक्वेस्ट करी थी और वो उनसे मिलने शूटिंग सेट पर भी गए थे। करंटली विकी को नवाजुद्दीन सिद्दीकी की एक्टिंग भी काफ़ी पसंद है और वो उनसे काफ़ी इंस्पायर होते हैं। नंबर आठ, ट्रेन डांसर। दोस्तों, ये बात जानकर आपको शौक लग सकता है कि विकी एक ट्रेन डांसर भी हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने एक इंटरव्यू में विकी ने बताया था कि उन्होंने डांस के लिए काफ़ी टाइम पहले ट्रेनिंग ली थी और वो एक ट्रेन डांसर हैं। उन्होंने बताया कि वो बचपन से ही स्कूल में होने वाले हर एक फंक्शन में पार्टिसिपेट किया करते थे। नंबर नौ, एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर किया है काम। दोस्तों, vicky kaushal ने भी अपनी स्ट्रगल टाइम में काफ़ी हार्डवर्क किया है। आपको बता दें कि विकी ने अनुराग कश्यप की गैंग्स ऑफ वासेपुर में एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया है और वो शूटिंग पर लगातार अठारह से बीस आवर्स काम किया करते थे। नंबर दस, बॉलीवुड डेब्यू। दोस्तों, विकी ने एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर काम करने के बाद अपना पहला डेब्यू साल दो हज़ार बारह में आई मूवी लव शव ते चिकन खुराना से किया था। हालांकि उनका रोल मूवी में ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन फिर भी उनकी एक्टिंग को सराहा गया था। नंबर ग्यारह, मसान मूवी से मिली थी पहचान। दोस्तों, साल दो हज़ार पंद्रह में आई मूवी मसान में Vicky Kaushal as a lead actor नजर आए थे। इस मूवी को नीरज घैवान ने डायरेक्ट किया था। हालांकि इस मूवी के लिए पहले राजकुमार राव को चूज किया गया था, लेकिन उनके मना करने के बाद डायरेक्टर ने विकी को चूज किया। अपने कैरेक्टर को सही तरीके से पर्दे पर दिखाने के लिए विकी एक महीने पहले ही बनारस पहुंच गए थे और वहां रहकर आम लोगों की जिंदगी को समझ रहे थे। नंबर बारह, पहली मूवी थी जुबान। दोस्तों, यूं तो as a lead actor Vicky की पहली मूवी मसान थी, लेकिन उन्होंने इससे पहले जुबान मूवी को साइन किया था। हालांकि ये मूवी मसान के बाद रिलीज हुई थी। इस मूवी में उन्होंने एक ऐसे लड़के का रोल प्ले किया था जो अपने फादर की डेथ के बाद स्टैमरिंग करने लगता है। इसके लिए उन्होंने एक स्पीच थेरेपिस्ट के साथ काम किया था। शूटिंग खत्म होने के बाद भी विकी कैरेक्टर से बाहर नहीं आ पाए और रियल लाइफ पे भी स्टैमरिंग करने लगे थे। नंबर तेरह, मसान के लिए जीता था बेस्ट मेल डेब्यू। दोस्तों, विकी ने मसान मूवी के लिए आईफा एंड स्क्रीन अवार्ड्स में बेस्ट मेल डेब्यू का अवार्ड जीता था। इस मूवी में उनकी परफॉर्मेंस को क्रिटिक्स ने भी काफी पसंद किया था। नंबर चौदह, उरी से बने स्टार। दोस्तों, उरी मूवी ने विकी को रातों रात स्टार बना दिया था। इस मूवी में उन्होंने एक मिलिट्री ऑफिसर का किरदार निभाया था जिसे ऑडियंस ने बेहद पसंद किया था। इस मूवी में मसल गेन के लिए उन्होंने कीटोजेनिक डाइट को फॉलो किया था और इसके अलावा पाँच महीने तक मिलिट्री ट्रेनिंग भी ली थी।
नंबर पंद्रह, बने थे नेशनल अवार्ड विनर। दोस्तों, साल दो हज़ार उन्नीस में आई Uri the surgical strike movie में vicky kaushal की लाजवाब एक्टिंग ने सभी को चौंका दिया था और इस मूवी के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया था, जिसे उन्होंने आयुष्मान खुराना के साथ शेयर किया था। आयुष्मान को अंधाधुन मूवी के लिए उसी साल नेशनल अवार्ड मिला था। नंबर सोलह, मोस्ट डिजायरेबल मैन। दोस्तों, ये फैक्ट आप नहीं जानते होंगे कि the times of India के most desirable man of twenty eighteen की लिस्ट में विकी ने फर्स्ट पोजीशन हासिल करी थी। वहीं साल दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में विकी को फोर्थ पोजीशन मिली थी। नंबर सत्रह, काफ़ी ब्रांड्स को करते हैं एंडोर्स। दोस्तों, विकी बॉलीवुड इंडस्ट्री में काफ़ी पॉपुलर हैं और वो काफ़ी ब्रांड्स को भी एंडोर्स करते हैं। हैवल्स, रिलायंस ट्रेंड्स और ओप्पो इनमें से कुछ हैं। नंबर अठारह, दोस्तों संजू मूवी के लिए दिया गया था बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड। दोस्तों, संजू मूवी में विकी ने संजय दत्त के एक फिक्शनल फ्रेंड कमली का कैरेक्टर निभाया था। रणबीर कपूर के लीड रोल में होने के बावजूद विकी इस मूवी में अपना एक अलग इम्पैक्ट छोड़ने में कामयाब रहे थे और इस मूवी के लिए उन्हें Filmfare award for best supporting actor का अवार्ड भी दिया गया था। नंबर उन्नीस, नेटफ्लिक्स मूवीज में भी किए बेहतरीन रोल्स। दोस्तों, vicky kaushal एक ऐसे एक्टर हैं जिन्हें प्लेटफॉर्म से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। अगर स्टोरी में दम है तो वो उसे कभी ना नहीं कहते। यही वजह थी कि वो नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर भी नजर आए थे, जहां उन्होंने लव स्टोरीज और लव पर स्क्वायर फुट में काफ़ी फाइन परफॉर्मेंसेस दी थी। नंबर बीस, एक मूवी के लिए करते हैं तीन करोड़ चार्ज। दोस्तों, विकी एक बेहतरीन एक्टर हैं और इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं है कि वो अपने एक मूवी के लिए तीन करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। विकी कहते हैं कि मैं सिर्फ अपने काम पर फोकस करता हूं, पैसे तो अपने आप आ जाते हैं। नंबर इक्कीस, पानी से लगता है डर। ये फैक्ट शायद आप डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे, बट it's true. Vicky को पानी से काफ़ी डर लगता है और वो इसी वजह से स्विमिंग भी नहीं करते हैं। इसके अलावा विकी सांप से भी बेहद डरते हैं। तो दोस्तों, ये थे vicky kaushal की लाइफ से जुड़े कुछ अनकहे और अनसुने फैक्ट्स। हमारे चैनल ज़बरदस्त को सब्सक्राइब अवश्य करें और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.